प्रॉब्लम 151 में कहता है रेशियो बताना है रिजॉल्विंग पावर्स का दो माइक्रोस्कोप के लिए, और ये दोनों अलग अलग वेवलेंथ्स पर ऑपरेट होते हैं। तो रेले का जो क्राइटेरिया होता है, है ना, इस टॉपिक को सीखने के पहले हमें ये क्राइटेरिया पढ़ना होता है कि कैसे ये दो इमेजेस को डिस्टिंग्विश कर पाएगा। थीटा का टर्म होता है मिनिमम, ये होता है बच्चों 1.22 लैम्डा डिवाइड बाय d, जहाँ पे जो d है बच्चों वो डायमीटर होता है, ठीक है, किसका, हमारे लेंस का, जो मैग्नीफाइंग लेंस है। तो यहाँ देखो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल जा रहा है ये, और साथ ही साथ जो रिजॉल्विंग पावर रहता है वो इनवर्स में जाता है आपके एंगुलर के, ठीक है। और ये जो थीटा का टर्म है ये एंगुलर रिजोल्यूशन कहलाते हैं। तो यहाँ से अगर अपन सीखेंगे तो क्या हो जाएगा, लैम्डा का टर्म आ रहा है तो आप लिख सकते हो resolving power for 1 divide by resolving power for 2 is equals to lambda for 2 divide by lambda for 1। Answer सीधा सीधा मिल गया अपन को 6000 और 4000 एंगस्ट्रॉम के टर्म से, तो ये हो जाएगा 6000 एंगस्ट्रॉम, इसको लिख सकते हो 4000 angstrom, answer will be 3:2, ठीक है। दोनों का पावर इनवर्स में जाएगा लैम्डा के, और ऑप्शन नंबर 2 हमारा सही होगा। इसे कहते हैं बच्चों रेले क्राइटेरिया। ये माइक्रोस्कोप टेलीस्कोप दोनों पढ़ने में काम आता है। ये एंगुलर के फॉर्म में होती है 1.22 लैम्डा बाय डी। ये दोनों टर्म्स कांस्टेंट है यहाँ पे 1.22 और डी आपको दिख रहा है, ये लैम्डा पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रॉब्लम 152 कहता है थिन प्रिज्म से पढ़ना है अपन को। रिफ्रैक्टिव एंगल 10 या 10 से कम होता है ना, तो थिन प्रिज्म कहने रखते हैं अपन लोग। Is made up of glass और ये उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। एक नया प्रिज्म और लेकर आए हैं जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.7 है। जो कॉम्बिनेशन है बच्चों वो डिस्पर्जन विदाउट डिविएशन, ध्यान रखना दो कंसेप्ट बनते हैं, एक डिविएशन विदाउट डिस्पर्जन और यहाँ पूछा है डिस्पर्जन विदाउट डिविएशन। डिविएशन नहीं कर रहा है, डिस्पर्स करेगा बस। और अपन को बताना है रिफ्रैक्शन का जो एंगल है दूसरे वाले प्रिज्म के लिए, राइट। तो मतलब क्या है, ये आपका ए है और आपको नया वाला ए बताना है, ठीक है बच्चों। कुछ इस तरह का समझ में आएगा ये आपको कंसेप्ट अगर इसको सीखेंगे अपन तो, ठीक है। कोई भी इंसिडेंट रे जा रहा होगा, अगर मैं रेड को पढ़ाऊंगा तो क्या हो जाएगा, ये डेल्टा 1 हो जाएगा, फिर इस एंड पे आ रहा होगा तो इस एंड पे फिर से क्या होगा, एक और डेविएशन पड़ रहा है तो क्या हो जाएगा डेल्टा 2। ये दोनों के दोनों पैरेलल के कंसेप्ट में आप देख सकते हो, ठीक है बच्चों। इसी का कंसेप्ट कहता है और थिन प्रिज्म की इक्वेशन क्या कहेगी, यहां मैंने लिखा है थिन प्रिज्म। थिन प्रिज्म मतलब 10 डिग्री से कम वाले लोगों को थिन प्रिज्म बुलाते हैं अपन। यहाँ पे डिविएशन की जो इक्वेशन होगी वो होती है ए ब्रैकेट के अंदर म्यू माइनस 1।
और यहाँ मैथमेटिक्स लगाओगे इन दोनों के साथ तो क्या लिखा है देखो, विदाउट डिविएशन, that means दोनों का एल्जेब्रिक जो सम होगा वो कितना होना चाहिए, 0। अब क्योंकि ये क्लॉकवाइज है और एक एंटी क्लॉकवाइज है तो इन दोनों में से किसी ना किसी एक को कन्वेंशनली नेगेटिव करना होगा। तभी तो अपन लोग कॉपीज में डायरेक्ट लिखते हैं कि पहले वाले प्रिज्म मतलब फर्स्ट प्रिज्म का डिविएशन और सेकंड प्रिज्म का डिविएशन बराबर होता है बच्चों, ठीक है। इस लाइन को दो बारी यहाँ पुट कर देते हो और आंसर मिलने लगेगा अपन को। ये हो जाएगा ए म्यू माइनस 1 और ये भी हो जाएगा बच्चों ए म्यू माइनस 1, क्योंकि ये पहले का है तो यहाँ हो जाएगा 1 1 और ये दूसरे का होगा तो क्या हो जाएगा a2 और म्यू 2। a1 दिया हुआ है बच्चों 10, ये है 1.42 माइनस 1, ये अपन को पता करना है, ठीक है। और ये दिया हुआ है क्वेश्चन में 1.7 माइनस ऑफ 1, ये 0.42 तो ये बना रहा है बच्चों 4.2 और ये हो जाएगा 0.7। ये किसके बराबर आया अपना a2 के बराबर, मतलब अपना आंसर है 6 डिग्री, ठीक है। ऑप्शन 2 सही जाएगा। ये डायग्राम के बाद डायरेक्ट ये लाइन लिखनी थी अपन को और ये अपन को पता होता है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रॉब्लम 153 कहता है एक कैपेसिटर है, उसको बैटरी से चार्ज कर दिया और बैटरी को वहां से हटा दिया, है ना। इस पॉइंट को बहुत ध्यान रखना, battery is being removed now. और फिर से एक और कैपेसिटर को आइडेंटिकल पैरेलल में कनेक्ट कर दिया और हमसे बोला है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी सिस्टम की। पहले ही समझ लो बैटरी यहाँ से हटा दी गई है। जब भी अपन चार्जिंग वगैरह पढ़ते हैं कैपेसिटर की, ठीक है बच्चों, तो दो तरीके से होता है। एक, चार्ज करने के बाद बैटरी को रिमूव कर देते हैं, बैटरी हैज बीन रिमूव्ड। इसका मतलब क्या है, जैसे ये कैपेसिटर हो गया और इसके पास क्या हो गया, एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ठीक, कैपेसिटी हो जाएगी और जितना पोटेंशियल दोगे वो यहाँ पे दिखने लग जाएगा। बैटरी हटाने का क्या मतलब है, स्टेप 1 और स्टेप 2। बैटरी हटाने का क्या मतलब है, इसके पास कैपेसिटी सी रहने वाला है और यहाँ पर जो चार्ज है वो अप हो जाएगा बच्चों कांस्टेंट, क्योंकि और कोई चार्ज देने वाला आदमी यहाँ नहीं है, बैटरी अपन ने हटा चुकी है। तो कुछ भी करूंगा मैं सिस्टम के साथ तो क्या होगा, चार्ज कांस्टेंट। और कहता है कि एक कैपेसिटर और लाके लगा दो, दो charge will flow but the total charge will remain constant, right. और यहाँ पर क्या होगा, एक आइडेंटिकल कैपेसिटर आ गया है तो इफेक्टिव कैपेसिटी की वैल्यू हो जाएगी 2 टाइम्स ऑफ सी।
सिंपल है, राइट। तो अगर मैं इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी बात करूं इसको देखकर लिखने को, तो फॉर्मूले बहुत सारे होते हैं, हमको वो फॉर्मूला यूज़ करना है जहाँ पे चार्ज वगैरह आ जाए और सी वगैरह आ जाए, वी को एलिमिनेट करके लिखो, है ना। तो इसे हाफ CV square पढ़ा होगा आपने, ठीक है, 1/2 Q into we पढ़ते हैं, या बोलते हैं 1/2 Q square by C। इन दोनों को नहीं यूज़ करना है, इसे यूज़ करना है। The reason charge constant है, जल्दी आंसर मिल जाएगा। इससे भी मेथड से मिलता है लेकिन बहुत लेंदी हो जाएगा बच्चों। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ इनिशियल इंटरनल एनर्जी, वो है बच्चों Q square divide by 2C, और फाइनल इंटरनल एनर्जी है ना, फाइनल पोटेंशियल एनर्जी जो भी इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी है यहाँ पे, वो कितना हो जाएगा 1/2 लिखेंगे, वो चार्ज तो उतना ही है बच्चों, तो ये हो जाएगा Q square और कैपेसिटी की जगह पे आ जाएगा 2 times of C, which is obviously 1/2 times of initial energy. तो हाफ के फैक्टर से क्या हो रहा है, ये डिक्रीज हो रहा है। सिंपल आंसर हो गया ये, और ऑप्शन नंबर 1 इसको सही करेंगे, decrease by factor of 2। याद क्या रखना है, बैटरी हटाते ही ये लाइन दिमाग में आ जानी चाहिए, नहीं तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा अपन से। बैटरी हटाएंगे, चार्ज कांस्टेंट, और आंसर सीधा सीधा रिलेट होने लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्टूडेंट्स, प्रॉब्लम 154 में एक एक्सकेलेटर से रिलेटेड प्रॉब्लम पूछा गया है। कहता है Preeti reach metro station and found that escalator is not working. ये खुद चलकर जा रही है स्टेशनरी एक्सकेलेटर पे और टाइम ले रहा है T1। किसी और दिन स्टेशनरी हो जाते हैं, मतलब कौन लेकर जाएगा, एक्सकेलेटर लेकर जाएगा, तो टाइम लग रहा है T2। हमें वो टाइम बताना है जब वो खुद भी चल रही हो और एक्सकेलेटर भी चल रहा हो। Let's say उस टाइम को अपन यहाँ पे T बोल देते हैं, ठीक है। पहले समझते हैं क्या कहना चाह रहा है। केस 1 की अगर बात करूं तो एक्सकेलेटर क्या है, स्टॉप है, और मूव कौन कर रहा है, प्रीति, प्रीति मूविंग। ठीक है बच्चों, ये एक इलस्ट्रेशन की तरह लिख के चलो इसको। लेट से कोई पर्सन है यहाँ पे, अगर ये स्टॉप है तो वो खुद ही चल के जाएगा, तो स्पीड कितनी हो जाएगी, वेलोसिटी फॉर प्रीति, और उसको कितना चलना रहेगा, ये डिस्टेंस को अपन लेट से अज्यूम कर लेते हैं L। ठीक है, तो यहाँ काउंट होगा velocity for Preeti is equals to distance divide by time. और सेकंड कैटेगरी क्या कहती है, देखो, if she remains stationary, मतलब सेकंड टाइम कौन लेके जाएगा, एक्सकेलेटर लेकर जाएगा उसको। तो यहाँ हो जाएगा वेलोसिटी फॉर एक्सकेलेटर हो जाएगा L divide by कितना आ रहा है बच्चों ये T2। Simple हो गया यहाँ तक तो। फिर लास्ट लास्ट में कहता है कि टाइम कितना लगना चाहिए जब प्रीति भी चल रही हो और एक्सकेलेटर भी चल रहा हो, मतलब जब दोनों चलकर जाएंगे तो थर्ड केस में क्या हो जाएगा, VP plus of VE।
मतलब थर्ड वाले केस में दोनों ही चल रहे हैं, तो हो जाएगा बच्चों velocity for Preeti plus velocity of escalator, distance उतना ही कवर कर रहे हैं और ये टाइम नया आ जाएगा और यही टाइम अपन को निकालना है। इन दोनों के वैल्यूज को यहाँ से रख देते हैं अपन, ये हो जाएगा L by T1 plus L by T2 is equals to L by T। और अपने को समझ में आ रहा है कि T का मतलब कितना होना चाहिए यहाँ पे, ये हो जाएगा T1 T2 divide by T1 plus T2। Option यहाँ पे राइट नहीं है, अपना ये आंसर होगा और बहुत सिंपल है, इसको अपन थ्योरेटिकली पढ़ते भी है मोशन और रिलेटिव मोशन के टॉपिक्स में। आंसर आ रहा है बच्चों T1 T2 upon T1 plus T2। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रॉब्लम 155 देखो बच्चों, थर्मोडायनामिक प्रोसेस बोल रहा है और कौन कौन सा ग्राफ क्या क्या इंडिकेट कर रहा है मैच करके बताना है, है ना। तो फर्स्ट वाले को समझते हैं। फर्स्ट इनिशियल से फाइनल तक आता है तो आप देख रहे हो कि वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आया है, that means volume को यहाँ पर हमने कांस्टेंट मेंशन कर दिया है। वॉल्यूम कांस्टेंट का मीनिंग होता है थर्मोडायनामिक्स में कि ये आइसोकोरिक होगा। तो जो फर्स्ट वाला है बच्चों वो आइसोकोरिक पे आ जाएगा और ये हो जाएगा P, right, P वाले के लिए। सेकंड थर्ड को समझाता हूं मैं, फोर्थ वाले को पहले देखो। इनिशियल से फाइनल गया है लेकिन ये जो पूरी प्रोसेस है वहां पर प्रेशर का जो टर्म बनाया गया है वो तो कांस्टेंट ही है, ठीक। प्रेशर कांस्टेंट का मतलब होता है आइसोबैरिक। तो फोर्थ प्रोसेस जो है वो आइसोबारिक है, मतलब यहाँ एस आ जाएगा। अब इन दोनों को अच्छे से देखो, प्रोसेस सेकंड है और प्रोसेस थर्ड है। थर्ड वाले के लिए इनिशियल से फाइनल आ रहे हैं लेकिन टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आया है, राइट। तो थर्ड प्रोसेस के लिए क्या हो जाएगा, PV का जो टर्म है वो कांस्टेंट है और इतना सब लिखना नहीं है, साफ दिख रहा है टेम्परेचर का टर्म क्या है बच्चों, कांस्टेंट है। That means ये क्या होगा, आइसोथर्मल होगा। तो थर्ड वाला जो रहेगा वो रहेगा आइसोथर्मल और यहाँ पे आ जाएगा आर, राइट. और यहाँ देखो लास्ट ये सेकंड वाले को देखोगे तो क्या दिख रहा है, PV की पावर गामा, ये होता है कांस्टेंट और हमें पता है कि इसका जो स्लोप है वो इससे थोड़ा ज्यादा है, है ना, और गामा का जो टर्म होता है वो ग्रेटर देन 1 ही होता है, ठीक है, 4/3 5/4 ऐसे टर्म बनते हैं इसके। तो ये ध्यान रखना है कि सेकंड वाला जो है ये चीज एडियाबैटिक के अंदर काउंट होगी, तो ये हो जाएगा Q, ठीक। तो सेकंड वाला एडियाबैटिक है और ये सारे इसके ऑप्शंस लगा दिए, चारों को देखकर अपन समझ जा रहे हैं और ये अपने आंसर्स मार्क हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
प्रॉब्लम 156 में किसी स्ट्रिंग का एक एंड है ना, लेंथ L, उसको मास से कनेक्ट कर दिया है और दूसरे एंड को अपन ने किसी स्मॉल पेग पे स्मूथ हॉरिजॉन्टल टेबल पे रख दिया है और कह दिया है कि सर्कुलर मोशन करता है वेलोसिटी v के साथ। हमें बताना है नेट फोर्स पार्टिकल पे कितना होगा और T मतलब टेंशन। तो अजम्पशन में ये रख के चलो कि इसको एक हॉरिजॉन्टल टेबल अगर अज्यूम कर लें अपन और कोई भी फ्रिक्शन की बात नहीं हो रही होगी, तो यहाँ पे म्यू का टर्म क्या हो जाएगा, जीरो। इसको स्मॉल पेग अज्यूम कर लो और यहाँ पे लेंथ L के साथ एक पार्टिकल रख दिया जिसका मास m है। वेलोसिटी बच्चों टेंजेंट पे बना देते हैं अपन और ये कुछ इस तरह से मोशन, सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा होगा। ठीक है, इस एंड पे क्या होगा, टेंशन का टर्म होगा और ये जो टेंशन है, राइट, टेंशन का जो टर्म है वो सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर ही होगा क्योंकि सर्कुलर मोशन में वही चाहिए होता है, कोई फ्रिक्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी और किसी फोर्स की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। टेंशन बराबर है फ्रिक्शन के और वो बराबर है mv² by L के। तो सेंट्रीपिटल फोर्स टेंशन के बराबर है, ऑप्शन नंबर 1 सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रॉब्लम 157 में कहता है दो नियरेस्ट हार्मोनिक्स किसी भी ट्यूब के ना, फ्रीक्वेंसीज की बात कर रहा है बच्चों यहाँ पे ये, ठीक है। ट्यूब है वो क्लोज है किसी एक एंड पे और दूसरे एंड पे ओपन है, है ना। ये है 220 और 260, तो मान के चलो कि हमें ये बात कर रहा है किसी भी क्लोज्ड पाइप सिस्टम की। क्लोज्ड पाइप का क्वेश्चन पूछ लिया गया है और अपन को पता होता है कि इसमें ऑड फ्रीक्वेंसीज ही आती हैं, ठीक है, सारे अवेलेबल नहीं होते हैं because of its construction और मैथमेटिकली पढ़ते हैं अपन, मतलब फर्स्ट होगा, थर्ड होगा, फिफ्थ होगा, सेवेंथ होगा एंड सो ऑन। और यहाँ फंडामेंटल का फॉर्मूला होता है V divide by 4L। इतनी बेसिक बातें अपन को पता होनी चाहिए, ठीक है। V by 4L का टर्म कितना होगा फंडामेंटल, और वही अपने आंसर्स में आएगा। जैसे ये अगर क्लोज पाइप है तो जहाँ बंद होता है वो नोड कहलाता है बच्चों, और ये एंटी नोड। अगर मैं बता रहा हूँ आप लोगों को डिस्प्लेसमेंट के हिसाब से, प्रेशर पढ़ेंगे तो उल्टा हो जाता है, इतना डीप में नहीं जाना अपन को। नोड लिखा, एंटी नोड लिखा, क्लोज पाइप में 1357 आएगा। अब मान लो ये दो बहुत पास पास के हैं, टू नियरेस्ट, राइट। तो लेट से अगर मैं इसको थर्ड वाला बोलूँ या फिफ्थ वाला हो जाएगा ये, ठीक है, या इसको फर्स्ट बोलूँगा तो ये थर्ड हो जाएगा, ऐसे करके चलता जाएगा ये। तो let us assume F कोई भी n का होगा तो लेट से ये हो जाएगा v by 4L और यहाँ आ जाएगा n का टर्म, और नेक्स्ट केस में क्या हो जाएगा n plus 2, right. तो यहाँ पे एक टर्म बन जाएगा, वो हो जाएगा n plus 2 और ये हो जाएगा V by 4L। इसको बोला है उसने 220 और इसको बोला है बच्चों 260। दोनों को सब्सट्रैक्ट करोगे ना तो इस एंड पे मिलेगा 40 और इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो आंसर बच रहा होगा 2 times of V by 4L, है ना। दोनों को माइनस कर देंगे तो n के टर्म्स अलग हो जाएंगे, 2V by 4L बच जाएगा। यहाँ से क्या दिख रहा है, V by 4L का टर्म आ रहा है 20, और यही तो बच्चों अपना आंसर है, ठीक है, यही तो अपना फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होगा, ठीक है। यहाँ पे n हर किस 1357 ही होगा, n should be odd, ये ध्यान रखा जाए। और इन दोनों की जगह पे डायरेक्ट भी लिख सकते थे आप, ठीक है, या माइनस करके यहाँ लिख देंगे 2v by 4L का, ये डिफरेंस का टर्म होगा इसका, ठीक है, क्योंकि ऑड मल्टीपल्स में आ रहे हैं। और ये हो जाएगा 40, आंसर अपना ये बन रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर 1 अपना सही जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। प्रॉब्लम 158 में सिल्वर का थ्रेशोल्ड वेवलेंथ दिया है बच्चों, ठीक है, और वो है 3250 एंगस्ट्रॉम्स। फिर कहता है वेलोसिटी बतानी है अपन को इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन की, सिर्फ इक्वेशन से प्रूव हो जाएगा ये। और इंसिडेंट की वेवलेंथ इतनी है 2536, और यहाँ पे एंगस्ट्रॉम का टर्म आएगा, टाइपिंग है, ठीक है, एंगस्ट्रॉम में ये भी है, एंगस्ट्रॉम में ये भी है, और एच और सी के टर्म्स अपन को दिए हुए हैं। पहले समझ लेते हैं कि फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन किस तरह होता है। Let us assume ये हमारे पास एक मेटल सरफेस है, अभी यहाँ पे आप लोगों को सिल्वर दे रखा है, ठीक है। कोई भी इंसिडेंट रे नेट एनर्जी लेकर आता है तो कुछ ना कुछ वर्क फंक्शन लग जाता है और रिमेनिंग वो काइनेटिक एनर्जी में लेके कंज्यूम हो जाता है। तो मैथमेटिक्स में अपन लिखते हैं net energy is equals to work function plus kinetic energy. चाहो तो इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में कर लो और चाहो तो इसको जूल्स में कर लो, वो अपने ऊपर रहता है बच्चों। इसको अपन बोलते हैं HC by lambda, ठीक है, ये हो जाएगा HC by lambda naught, तीनों टर्म कांस्टेंट है, और प्लस 1/2 mv square, ध्यान रखना वेलोसिटी का है। इसको इधर ले जाओगे तो कितना बन जाएगा, ये HC बाहर निकल आएगा और बच रहा है अपने पास 1 by lambda minus 1 by lambda naught, ठीक है ना। और 2 और m को ऐसा लिख सकता हूँ 2 बाय m, ये टर्म आ रही है अपने पास v square की, और यहीं से अगर अपन को v का टर्म चाहिए होगा तो रूट के अंदर सब चीज़ें चली जाएंगी बच्चों, ठीक है। तो हो रहा है अपने पास 2hc divide by m 1 by lambda minus 1 by lambda naught. एक बात का ध्यान रखा जाए, इस इक्वेशन को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में भी लिखते हैं और जूल्स में भी लिखते हैं, और बहुत सारे अलग अलग पैटर्न्स होते हैं। हमें फिलहाल जो चीज़ें दी हुई हैं वो यहाँ पे काम कर जाएंगी, अदरवाइज ये म्यू के टर्म में भी लिखी जाती है। तो देखो, अगर मुझे इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में इसको लेके चलना हो तो ये टर्म कैसी कैसी बनना शुरू हो जाएगी, ध्यान से देखते रहो आप लोग, ठीक है। ये लिखा हुआ है 2 HC को अपन लोग लिखते हैं 12400, जब भी लैम्डास को अपन को एंगस्ट्रॉम में पुट करना होता है तो, ठीक है। और यहाँ आ जाएगा टर्म अपने पास 1 बाय लैम्डा, ये है इंसिडेंट का है और ये थ्रेशोल्ड का है। तो इंसिडेंट के पास अपने पास आ रहा है आंसर 2536 माइनस थ्रेशोल्ड है बच्चों 3250। ध्यान रखना एंगस्ट्रॉम में अपन मेंशन करते हैं तो इससे काम चल जाता है। और मास होता है 9.1 है ना इलेक्ट्रॉन का, 10 to power -31, ये हो गया v। After doing mathematical calculations आपको इस क्वेश्चन के दो दो आंसर्स मिल रहे होंगे, because 6 into 10 to power 5 metre per second भी सही जाएगा और यहाँ पे डेसिमल लगा दूंगा तो ये 0.6 into 10 to power 6 metre per second भी आ रहा होगा। मतलब इस क्वेश्चन के लिए 1 और 4 दोनों के दोनों सही जा रहे हैं बच्चों, ठीक है। सिर्फ इस चैप्टर में, पूरे डुअल नेचर चैप्टर में यही एक इक्वेशन है जो काम की है। जितना भी नेट एनर्जी आया है वो work function plus kinetic energy में यूटिलाइज हो गया। ये तो कांस्टेंट होता है और इसको लिखने के कई मेथड्स हैं, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेंगे अपन तो ये मिल रहा है अपन को आंसर 1 और 4 इसके सही पड़ रहा है आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रॉब्लम 159 कहता है इस सर्किट के अंदर तीन आइडेंटिकल रेजिस्टेंस है 9 ओम के, है ना, तीन रेजिस्टेंस है, तीनों का वैल्यू बच्चों 9, 9 और 9 है, ठीक है। दो आइडेंटिकल इंडक्टर्स भी लगे हुए हैं और उनकी वैल्यूज 2 है, तो यहाँ लिख देता हूँ मैं 2 मिली हेनरी और इसका टर्म भी आ रहा है 2 मिली हेनरी। फिर आइडियल बैटरी है उसकी वैल्यू 18 है। फिर कहता है करंट पता करना है अपन को just after switch is close. Just after का मतलब पहले समझ लेते हैं। ये तो रेजिस्टेंस है, ये दोनों रिएक्ट करना शुरू करेंगे तो जस्ट आफ्टर को एट t equals to 0 पे पढ़ा जाता है, है ना। और मैंने यहाँ लिख दिया है स्विच को अपन ने क्या किया है बच्चों, जस्ट क्लोज्ड। तो ये जो इंडक्टर है और ये जो कैपेसिटर है इनको दो अलग अलग कैटेगरीज में पढ़ा जाएगा। इंडक्टर बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस देना शुरू कर देगा या रिएक्ट करेगा मैं कहूँगा, तो इसको as a open circuit treat करते हैं ना, इन्फानाइट हो जाता है इसका, ठीक है। और ये शुरू में चार्ज होना शुरू हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, इसको शॉर्ट सर्किट कर लेंगे। तो इसको अपन ओपन समझ लेते हैं और इसको अपन लोग क्लोज समझ लेते हैं कुछ देर के लिए। वही वाली बात यहाँ बोली गई है, ठीक। इसको रीड्रॉ करोगे तो कैसा बनेगा, ये एक बैटरी दिखाई देगी आपको जिसका वोल्ट 18 है, ठीक है। इसकी जगह पे एक ओपन सर्किट एलिमेंट आ जाएगा और यहाँ पे बच्चों एक रेजिस्टेंस बन जाएगा इस तरह से 9 ओम का, और ये तो सेफली आ रहा है इधर, तो ये कनेक्शन इधर दे दिया अपन ने। और यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस मिल रहा है बच्चों, इसकी जगह पे हो जाएगा ये ओपन सर्किट, ठीक है। बट फॉर्चुनेटली ये जो कैपेसिटर है इसको अपन क्लोज सर्किट मान सकते हैं, मतलब ये वाली ब्रांच तो काम की नहीं रही, ये काम कर रही है और यहाँ से इधर से करंट फ्लो कर रहा है तो ये भी काम कर रहा होगा, मतलब ये 9 काउंट होगा और ये भी 9 काउंट होगा, दोनों पैरेलल में है।
इसके लिए इफेक्टिव रेजिस्टेंस हो जाएगा आपका पैरेलल में 9/2, और करंट का फॉर्मूला होता है V divide by R effective वाला, तो ये हो जाएगा 18 डिवाइड बाय 9/2, आपका आंसर होगा 4 एम्पियर। और ये हो गया अपना करंट। और ऑप्शन कहीं मैच नहीं कर रहा है तो ये जो क्वेश्चन है वो बोनस में गिरेगा बच्चों, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन में ये वाला टर्म एब्सेंट होता, मतलब ये यहाँ पे नहीं होता, तो आप क्या बोलते, ये वाली ब्रांच भी काम नहीं कर रही, ये वाली ब्रांच भी काम नहीं कर रही, सीधा ये काम कर रहा है। उस स्पेशल केस में जो पूछा नहीं गया हालांकि फिर भी मैं समझा रहा हूँ यहाँ पे, सेकेंड केस में आप बोलते आर का टर्म 9 ओम ही है और वो वाले केस में I equals to V by R होता, और फिर आप कह पाते 18/9 that is 2 ampere, और फिर अपन ऑप्शन नंबर 4 मार्क करते हैं। हालांकि ये है नहीं बच्चों, क्वेश्चन बोनस में ही जाएगा आपका, ठीक है। कोई करंट अपना आ रहा है 4 एम्पियर और ये पाथ क्लोज माना जाएगा। इस तरह क्वेश्चंस में ये दो स्टेटमेंट्स हमेशा याद रखें कि इंडक्टर को ओपन मान लेंगे और कैपेसिटर को क्लोज मान लेंगे। चलो नेक्स्ट पढ़ते हैं। एक स्फेरिकल ब्लैक बॉडी दिया है बच्चों क्वेश्चन 160 में, ब्लैक बॉडी, राइट। इसका एमिसिविटी 1 होता है, राइट। रेडियस 12 सेंटीमीटर है और ये पावर दे दिया है इसका, एनर्जी पर यूनिट टाइम का टर्म भी बन सकता है ये। If the radius is half, आधा कर दो और टेम्परेचर को डबल कर दो तो नया वाला पावर कितना होगा। पहले ये समझते हैं कि फॉर्मूले क्या कहते हैं इसके। फॉर्मूले में अपन H लिखते हैं बच्चों, जनरली ये energy radiated per unit time होता है और कई सारी बुक्स में इसको पावर भी बुलाया दिया जाता है, ठीक है। फॉर्मूला होता है इसका, एप्सिलॉन लिखते हैं, ठीक है, ए लिखते हैं, सिग्मा लिखते हैं और T⁴ लिख देते हैं। ये पूरा का पूरा टर्म बनता दिखता है, this is emissivity, ठीक है। ये टर्म अपनी एमिसिविटी की आती है। अगर कोई बॉडी किसी ने ब्लैक क्लेम कर दी है, इसका मतलब क्या है, इसका एमिसिविटी का टर्म तो 1 आ गया, मतलब इसका कोई यूज नहीं है यहाँ पे। तो पावर बच्चों अपने पास आ रही है एरिया, स्टीफन्स कांस्टेंट और T⁴। अब क्योंकि स्फेरिकल है तो एरिया का टर्म तो बच्चों 4 पाई are square बनना चाहिए, राइट। तो एक एरिया का टर्म है, एक टेम्परेचर का टर्म है। कहीं ना कहीं ये जानकारी मिल रही है कि पावर डिपेंड कर रहा है आपके रेडियस के स्क्वायर पे और T⁴ पे, और इन दोनों पे ही, क्योंकि देखो बाकी चीजें तो कांस्टेंट है ना, सिग्मा कांस्टेंट हो जाएगा और यहाँ पे 4 पाई का टर्म भी कांस्टेंट हो रहा है, तो इसी लाइन के साथ आगे बढ़ा जा सकता है। रेडियस आधा कर दीजिए और टेम्परेचर डबल कर दीजिए, मतलब नया वाला पावर डिपेंड कर जाएगा नया वाला रेडियस मतलब उसको हाफ कर देते हैं अपन, ठीक है, और टेम्परेचर को डबल कर देते हैं, ठीक रहेगा ये। तो नया वाला पावर, ठीक है, डिपेंड कर रहा है, नीचे तो 4 आएगा बच्चों इसके, r² by 4, और यहाँ बन रहा है अपने पास 16 T2 power 4। इसको कैंसिलेशन में लोगे तो क्या आएगा 4, मतलब क्या है फैक्टर 4 से बढ़ जाना है इसको, ठीक है। तो पावर बिल्कुल आ रही है 4 times of P, this should be 4 into, question में दिया गया अपन को 450, देखो यहाँ पे लिखा है, आंसर आना चाहिए इसका 1800 वॉट्स, है ना। मेजर आंसर यहाँ से शुरू हो रहा है बच्चों, रेडियस का स्क्वायर और टेम्परेचर की पावर 4, ऑप्शन 3 इसका सही करेंगे अपन। और आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन 161 देखो, एक रोप है जिसको वाउंड कर दिया है हमने हॉलो सिलेंडर के पास, मास दिया है, रेडियस भी दे दिया है। अपने को सिंपली बताना है कि एंगल पे एक्सेलरेशन कितना होगा, अल्फा, ठीक है, और 30 का फोर्स है। ऐसा अज्यूम कर लो कि ये हॉलो सिलेंडर है, उसको एक्सिस से अपन देख रहे हैं, ये उसका रेडियस का पॉइंट हो जाएगा, और यहाँ कहीं से इसको फोर्स दिया हमने कितने का बच्चों, 30 न्यूटन का। तो इस डायरेक्शन में इसके पास टॉर्क लगना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और टॉर्क की इक्वेशन होती है I into alpha is equals to R into F। I ये इस तरह से रोटेट जब करेगा ना बच्चों, तो ये इसका सिलेंडर है, है ना, इस पे इस तरह से ये वाउंड करके रखा होगा, और इसको सामने से ऑब्जर्व करोगे तो ये समझ में आएगा आपको, ठीक है। तो इनर्शिया इसका एक्सिस पे हो जाएगा, सीधा सीधा रिंग का inertia mr² into alpha, और ये हो जाएगा r into F। एक r से इसको कैंसिल कर लेता हूं मैं, और मास कितना लिखा ऊपर देखो बेटा, ये हो जाएगा 3 kg, radius दिया हुआ है 40 सेंटीमीटर, ठीक है, और अल्फा अपन को फाइंड करना is equals to force का टर्म हो जाएगा 30 न्यूटन्स। तो इसको सॉल्व अगर करेंगे तो इससे कैंसिलेशन में जा रहा है और ये भी कैंसिल आउट हो रहा है बच्चों, तो अल्फा होना चाहिए अपने पास 100/4, this is 25, और एंगल की बात हो रही है तो आंसर आएगा radians per second square. Option number 2 इसका सही जाएगा। सिर्फ एक इक्वेशन का फर्क पड़ना है इस क्वेश्चन में, डायरेक्ट भी अपन लगा सकते हैं, सब कुछ गिवन है, ये गिवन है, ये गिवन है और ये गिवन है, सीधा अल्फा मिल रहा है अपन को यहाँ से, ठीक है। मास दिया है, रेडियस दिया है, फोर्स भी दिया है, तो आपका आंसर अल्फा 25 आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
प्रॉब्लम 162 देखो बेटा, दो डिस्क हैं, उनके पास सेम मोमेंट ऑफ इनर्शिया है और रेगुलर एक्सिस से स्टैंडर्ड थ्योरी लिखी हुई है, एक्सिस है, सेंटर है, परपेंडिकुलर पे जा रहा है और ओमेगा 1 ओमेगा 2 पे चल रहे हैं ये लोग। इनको कांटेक्ट में ले आते हैं अपन फेस टू फेस, और फिर कहता है जेंटली ला रहे हैं बच्चों, तो लॉस ऑफ एनर्जी कितना होगा। बेसिकली काइनेटिक की बात कर रहा है, तो समझेंगे इसको अगर कि लॉस पूछा गया है किसमें, काइनेटिक एनर्जी में, तो वो लॉस का मतलब है काइनेटिक एनर्जी इनिशियल पहले आएगा और काइनेटिक एनर्जी फाइनल बच्चों बाद में आएगा। क्वेश्चन कहता है दो डिस्क है अपने पास, दोनों के पास सेम इनर्शिया है, है ना, और ओमेगा 1 ओमेगा 2 पे शुरू में चल रहे हैं। तो ऐसा अज्यूम कर लो ये एक डिस्क हो गया, इस एक्सिस पे चलेगा तो इनर्शिया आई है और ओमेगा 1 पे चल रहा है, और ये भी एक एक्सिस हो जाएगा बच्चों, इनर्शिया आई होगा लेकिन चलेगा ओमेगा 2 से। इसको बाद में क्या करेंगे, दोनों को ये लोग फेस टू फेस रख देंगे और एक्सिस पे ना इनर्शिया बच्चों सीधा सीधा एल्जेब्रिकली ऐड हो जाएगा और यहाँ एक नया ओमेगा देखने लगेगा। अब आप लोगों को ऐसे किसी भी क्वेश्चन में जहाँ एक्सटर्नल फोर्स वगैरह नहीं आता ना, वहां पे कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम से पढ़ना होता है, एंगुलर मोमेंटम, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें हमेशा, कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। क्या कहता है वो, शुरू में इन दोनों को देखते हैं और बाद में इसकी बात करेंगे। इससे आ जाएगा आंसर अपना I omega 1 plus I omega 2 is equal to, initial की बात हो गई अपनी, फाइनल क्या हो जाएगा, इनर्शिया की जगह हो जाएगा 2i और ये हो जाएगा ओमेगा, आई आप यहाँ से अलग कर दीजिए तो ओमेगा की जगह पे क्या मिल रहा है, omega 1 plus omega 2 divide by 2 बराबर कितना आ गया आपका ओमेगा, और ये आपका फाइनल एंगुलर वेलोसिटी होगा। ठीक है, अब मैं बोलूँ यहाँ पे लॉस चाहिए अपन को, तो लॉस का मतलब क्या होगा, टोटल एनर्जी इनिशियल पहले पढ़ लेते हैं और फिर फाइनल लिख देंगे साथ में। तो इनिशियल के लिए क्या होगा बच्चों, ध्यान देना, 1/2 आएगा I omega 1 square plus 1/2 I omega 2 का स्क्वायर। ये पूरी की पूरी बात हो गई इन दोनों को देखकर। इसके साथ करें बात तो माइनस का टर्म आएगा और ये हो जाएगा 1/2, 2i का टर्म आएगा और ये हो जाएगा ओमेगा का स्क्वायर, 2 को कैंसिल कर देते हैं, ठीक है, और सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ये हो जाएगा 1/2 I omega 1 square plus 1/2 I omega 2 का स्क्वायर। अब ध्यान देना कि यहाँ पे माइनस का टर्म है, आई का टर्म है, what will be omega, ये फाइंड करके रखा है अपन ने। ये आ गया omega 1 plus omega 2 divide by 2 और उसका होल स्क्वायर, है ना। बस ओपन करना और आंसर मिलने लगेंगे अपन को। तो कैसे करते हैं अपन, 1/2 लिख देते हैं, omega 1 square plus 1/2 I omega 2 square. थोड़ा लेंदी जा रहा है ये नीट के हिसाब से, तो क्वेश्चन हाफ हो जाएगा, ये हो जाएगा आई। इसको सॉल्व कर लेते हैं, 2 को बाहर करोगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, 4 का टर्म होगा, ये हो गया omega 1 square plus omega 2 square plus 2 ओमेगा 1 ओमेगा 2, ठीक है। अब ये नेगेटिव का टर्म जो है वो इन सबको माइनस में लगा देगा बच्चों, ध्यान से देखो आप लोग, ठीक है। तो हाफ हाफ के टर्म है, 1/4 जाएगा तो बेसिकली 1/4 बच जाएगा अपने पास, है ना। देखो 1/4 का टर्म तो बच रहा है अपने पास, तो ये टर्म आएगा 1/4, एक आई भी बाहर आ जाएगा, ठीक है, और अंदर बच जाएगा ओमेगा 1 माइनस ओमेगा 2 का स्क्वायर, क्योंकि ए स्क्वायर बी स्क्वायर और यहाँ पे भी माइनस का टर्म मिलने लग जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा। और इसके हिसाब से चलोगे ना तो क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 1 आपका सही जाएगा। ये बता रहा है अपन को चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, या मैं कहूँगा ये लॉस बता रहा है, क्योंकि अपन ने इनिशियल माइनस फाइनल किया है, ठीक है। बस मैथमेटिक्स में फॉर्मूला ओपन करना, अपन को आंसर मिल रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन 163 देखो बेटा, एक गैसियस मिक्सचर है, वो कह रहा है 2 मोल वहां पे ऑक्सीजन के हैं और 4 मोल अपने पास आर्गन के हैं। टेम्परेचर टी है, वाइब्रेशनल मोड्स को नहीं काउंट करना है, मतलब हायर टेम्परेचर पे नहीं पड़ना है, ठीक है। अपने को बताना है टोटल इंटरनल एनर्जी कितना होगा, तो लिख देते हैं पहले अपन टोटल इंटरनल एनर्जी किसकी का फॉर्मूला क्या होता है, NCV delta T, ठीक है। यू अपन को सिस्टम का बताना है, तो NCVT plus of NCVT, ये वाला टर्म मैं ऑक्सीजन के लिए लिखूंगा और ये वाला टर्म किसके लिए हो जाएगा, आर्गन के लिए, ठीक है बच्चों। तो पहले अपन ऑक्सीजन के बारे में समझ लेते हैं। ऑक्सीजन एक डायएटॉमिक गैस मॉलिक्यूल कहलाएगा और आर्गन कहलाएगा मोनोएटॉमिक, ठीक है बच्चों। डायटॉमिक और मोनोएटॉमिक क्यों लिखे गए, क्योंकि यहाँ पे अपन को डिग्री ऑफ फ्रीडम की जरूरत पड़ती है। डायटॉमिक के लिए 5 होता है और इसके लिए होता है 3, क्योंकि सीवी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है F/2 into R, है ना। तो ये हो जाएगा N into F by R by 2 of T plus हो जाएगा N, ठीक है, F R by 2 into T। ध्यान रखना ये ऑक्सीजन की बात लिखी है और ये आर्गन की है ना, एक जैसे नहीं लिखे गए हैं। अब क्वेश्चन रीड करते हैं फिर से। ऑक्सीजन कितने मोल है, 2, तो ये हो जाएगा 2। डायटॉमिक का मतलब 5 RT divide by 2 plus ये हो जाएगा 4 into 3 RT divide by 2। कर लीजिए कैंसिलेशंस, ठीक है। इसको सॉल्व कर लोगे तो बच्चों 6 और 5 ये हो जाएगा 11 टाइम्स ऑफ RT, और ये अपने पास डेल्टा U या मैं कहूँ उस पूरे सिस्टम की उस वक्त की एनर्जी मिल रही होगी इंटरनल। ऑप्शन 4 जाएगा सही। ये इक्वेशन पता होती है और ये बेसिक से थ्योरीज हैं कि कौन सी गैस का F कितना होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं।
तो प्रॉब्लम 164 में बल्क मॉड्यूलस है बच्चों किसी स्फेरिकल ऑब्जेक्ट का, है ना, बी बोला है और प्रेशर पी हो गया। फ्रैक्शनल चेंज बताना है अपन को रेडियस में। पहले समझते हैं कि एक स्फेरिकल ऑब्जेक्ट के अंदर सारे के सारे डायरेक्शन से अपन प्रेशर अप्लाई करें, राइट बच्चों, तो वॉल्यूम में थोड़ा बहुत अपन को चेंज मिलने लगता है ना, और ये स्मॉल चेंज को डेल्टा we बोलते हैं। बल्क मॉडुलस में बी भी लिखते हैं और के भी लिखते हैं, और फॉर्मूला हो जाता है इसका नेगेटिव पी, ये हो जाएगा डेल्टा we by we. अब बात करते हैं इसके वॉल्यूम की, जो कि होगा 4/3 पाई are cube. बात यहाँ पे फ्रैक्शन की भी करी हुई है तो यूनिट्स एंड मेजरमेंट का अप्रोच लगा लेते हैं। तो ये हो जाएगा delta V by V is equals to 3 times of delta R by R. ठीक है, इस टर्म को यहाँ अप्लाई कर लो तो बल्क का मतलब हो जाएगा माइनस ऑफ बी, ये हो जाएगा 3 times of delta R divide by R. Solve करोगे बच्चों तो फ्रैक्शनल चेंज का मतलब ये होता है, यही आंसर है अपना, ये आ रहा है minus of P divide by 3 times of bulk, ये अपना सॉल्यूशन माना जाएगा P by 3B। तो ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जा रहा है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रॉब्लम 165 में हमें पहचानना है कौन कौन से स्टेटमेंट सही हैं। तो फर्स्ट कहता है सेंटर ऑफ मास किसी बॉडी का क्या हमेशा कोइंसाइड कर जाता है सेंटर ऑफ ग्रेविटी के? नहीं, बिल्कुल गलत पॉइंट है ये। अगर समझोगे तो क्या बोलोगे कि सर अगर एक रिंग वगैरह अपन देखें तो सेंटर ऑफ मास क्या होगा, आउटसाइड भी तो रह सकता है, राइट, और सेंटर ऑफ ग्रेविटी और सेंटर ऑफ मास कोइंसाइड हमेशा नहीं करेंगे, तो ये स्टेटमेंट्स तो बच्चों गलत हो गया। Centre of mass of a body is a point where gravitation का टॉर्क क्या होगा, जीरो। हाँ ये सही है, क्योंकि अगर किसी भी बॉडी को अपन आर्बिट्री अज्यूम कर ले और ये सेंटर ऑफ मास बना दूं मैं, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या लग जाएगा उसका, mg लग जाएगा। तो ग्रेविटी की वजह से टॉर्क तो कभी आ ही नहीं सकता, क्योंकि टॉर्क इसी पॉइंट पर है, डिफरेंस पे तो जा नहीं रहा है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा। और टॉर्क का फॉर्मूला ही होता है पहले आर होना चाहिए उसके बाद एफ की बारी आएगी। तो सेकेंड पॉइंट सही नजर आ रहा है बच्चों। A couple on a body translation भी देता है और रोटेशन भी देता है। नहीं, ये गड़बड़ हो रही है यहाँ पे। अगर अपन कपल ऑफ फोर्स लगाते हैं तो पॉइंट से दोनों डायरेक्शन में इक्वल अपोजिट फोर्स लगाते हैं, तो ये ट्रांसलेशन कहाँ से कर देगा? ये सिर्फ क्या कर सकता है, रोटेशन कर सकता है इसके साथ। जैसे ये फोर्स लगाया, ये फोर्स लगाया तो इसको रोटेट करा सकता है ये। तो रोटेशन के लिए सही होगा, इसके लिए गलत होगा, तो अल्टीमेटली इसको गलत में ही काउंट कर लेने।
ऑप्शन डी देखते हैं, मैकेनिकल एडवांटेज का मतलब है स्मॉल एफर्ट से अपन इसको उठा सकते हैं। हाँ, अपन जैक वगैरह पढ़ते हैं, हाइड्रोलिक जैक, जहाँ पे मैकेनिकल एडवांटेज की डेफिनेशन होती है, कितना आप लोगों ने लोड को लिफ्ट किया है और कितना अपन ने वहां पे एफर्ट को अप्लाई किया है। तो इसका मतलब अगर मैकेनिकल एडवांटेज ग्रेटर देन 1 है तो लोड आपने ज्यादा लिफ्ट किया है और ये क्या है, वैल्यू कम होगी। ऑब्वियस सी बात है, अपन देखते हैं जैक वगैरह में या हाइड्रोलिक लिफ्ट वगैरह में एडवांटेज मिलता है अपन को इस तरह से। तो लास्ट ऑप्शन भी सही जा रहा है, बी और डी सही है, ऑप्शन नंबर 4 सही होगा इसका। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Students, kindly like, comment and subscribe to our channel.